Hi traders, welcome to the video. So इस वीडियो में बात करेंगे Tata Power के बारे में। एंड ये stock मैंने आपको स्विंग ट्रेड के लिए दिया था, टेलीग्राम चैनल पे मैंने आपको प्रोवाइड करा था, ठीक है। तो अभी हमें होल्ड रखना चाहिए, आ, क्या करना है अभी इस stock में, नेक्स्ट क्या बनेगा इसका सिनेरियो, तो अभी इसी इसी के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आइए एनालिसिस करते हैं आपके सामने। सो गाइज़ मैंने आपको दिया था ये 230 के आसपास, अभी इसका मार्केट प्राइस है गाइस 236 237 का एक रेजिस्टेंस पॉइंट है इस stock के अंदर अभी, ठीक है। अभी के सिनेरियो अगर हम देख रहे हैं तो जिसको एग्जिट करना है तो आप एग्जिट कर सकते हो यहाँ पे, क्योंकि एक रेजिस्टेंस पॉइंट है तो यहाँ से फॉल भी कर सकता है, ओके। तो मेरा जो व्यू रहेगा, मैं क्या करने वाला हूँ अभी इस stock के अंदर, अभी मैं इस stock के अंदर बुलिश हूँ, ठीक है। बहुत अच्छी मुझे वॉल्यूम्स दिख, दिख रही है stock के अंदर, तो मुझे लगता है ये जो एक इसका रेजिस्टेंस पॉइंट है ये ब्रेक होता हुआ दिखाई देगा आ, कुछ आने वाले एक दो सेशन के अंदर, ठीक है। तो जैसे ये ब्रेक होगा तो नेक्स्ट जो हमारा रेजिस्टेंस पॉइंट रहेगा 244 रहेगा, 244 का, तो मैं वहाँ पे थोड़ा अपना प्रॉफिट बुक करना चाहूँगा, ठीक है, 244 के आसपास। एंड सेकंड जो मैंने आपको लास्ट टारगेट दिया था 250, 270, 280 80 तक का दिया था, ठीक है। तो 250 के आसपास हम यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉफिट बुक करेंगे गाइज। और जिस जिनको अब अभी इन लेवल्स के इन लेवल्स के ऊपर एग्जिट करना है तो वो लोग कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस पॉइंट है, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। कंटिन्यूसली इसी के नीचे ही मूव कर रहा है, ओके। एंड मल्टीपल टाइम इसको रिटेस्ट कर चुका है ऑलरेडी, ठीक है। तो यहाँ से फॉल भी कर सकता है stock, बट मैं इसमें बुलिश हूँ क्योंकि मुझे वॉल्यूम्स अच्छा अच्छा दिखाई दे रहा है इस stock के अंदर, तो मैं इसमें बुलिश हूँ, ओके ओके गाइस। तो मेरा व्यू भी मैं आपको बता दिया मैंने, एंड आपको एनालिसिस भी बता दिया मैंने कि मतलब आपको एग्जिट करना करना चाहिए। तो गाइज़ अभी इस लेवल पे आप कर सकते हो दो सौ सैंतीस, दो सौ छत्तीस के आसपास विद प्रॉफिट्स आप एग्जिट कर सकते हो अपनी पोजीशंस को, ओके गाइज। एंड मेरा व्यू है गाइज, मैं इस stock के अंदर व्यू बुलिश हूँ, ठीक है। वॉल्यूम्स अच्छा है इसके अंदर अभी, तो मुझे लगता है रेजिस्टेंस पॉइंट ब्रेक हो सकता है। और मैं अपना नेक्स्ट लेवल जो कि हमारा है 244 का, वहाँ पे मैं थोड़ा अपना प्रॉफिट बुक करना चाहूँगा इस stock के अंदर, ओके गाइज। तो यही था आज के वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video.